नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel education point P K four U पे स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कैलेंडर का चौथा पार्ट। इसमें वैसे सभी सवाल इंक्लूड हैं जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि किसी भी डेट का कौन सा दिन है, कैसे निकाला जाता है। तो आइए चलते हैं बिना किसी देरी के सवाल की ओर। पहला सवाल है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था? तो इसको बनाने के लिए आप दो तीन बातें याद रखनी होगी। पहला, आपको मंथ कोड याद रखना होगा, जो कि इस प्रकार है। एक मोबाइल नंबर की तरह आप याद रख लें। जनवरी फरवरी से स्टार्ट होता है, दिसंबर तक जाता है। और इसको आप यदि याद रखना चाहते हैं तो एक मोबाइल के फॉर्म में लिख लीजिए, चौदह चालीस पच्चीस जीरो तीन इकसठ छियालीस। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबका कोड लिखा हुआ है, जनवरी फरवरी मार्च, इसी तरह से दिसंबर तक का है। चौदह चालीस पच्चीस जीरो तीन इकसठ छियालीस। इस कोड को आप याद रख लीजिए, ये महीने का कोड है, ये आपको हिसाब बनाने में काम आएगा। और दूसरा कोड ये है, ईयर कोड है। ईयर कोड में जो है याद रखना है जीरो पाँच सौ इकतीस। ठीक है, चार चार का सीरीज बनता है, सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, फिर नीचे आ जाइएगा दो हज़ार, इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ। इसी तरह से आप सीरीज बनाते रहिएगा और हर चार साल का एक ही सीरीज का कोड चलता है जीरो पाँच सौ इकतीस। अगर इसका बैक जाना है तो सोलह सौ को ऊपर बैक लिखेंगे तो बारह सौ आएगा, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, कोड आपका फिक्स्ड रहेगा। ठीक है, उम्मीद है ये ईयर कोड आप किसी भी साल का निकाल पाएंगे, चाहे वो दो सौ साल का पूछे या बारह सौ साल का पूछे या अंठावन सौ साल का पूछे या कितना का भी पूछे, आप आराम से निकाल सकते हैं। उसके आसपास जो चार सौ से भाग लगेगा उसको लिख लीजिएगा, उसके बाद आप एक एक सौ साल आगे बढ़ते जाइएगा। ठीक है, उसके बाद एक और फार्मूला की ज़रूरत पड़ेगा, जो कि ये फार्मूला है, इसी फार्मूला पर सेट करना होता है। उसके बाद हम डेट आसानी से निकाल पाते हैं।
तो आप यहाँ देख लीजिए, डेट दिया गया है जो क्वेश्चन में दिया ही रहेगा, मंथ कोड लिखना है, उसके बाद ईयर कोड लिखना है, फिर ईयर का जो लास्ट टू डिजिट है वो लिखना है, फिर ईयर का जो लास्ट टू डिजिट है उसमें चार से भाग देना है और जो भागफल आएगा वो लिखना है और आखिरी में पाँच जोड़ना है। उसके बाद इतना काम करने के बाद टोटल में आपको सात से डिवाइड करके और डेज निकालना है। उसके बाद इसमें जो काउंटिंग का दिन होता है वो आपका एक माना जाता है मंडे को, अर्थात Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. इसको आप एक मानेंगे, इसको दो, इसको तीन, चार, पाँच, छः, सात। या संडे को आप जीरो भी मान सकते हैं या सात भी मान सकते हैं, इसको कुछ भी आप मान सकते हैं, ठीक है। तो ये दो तीन पॉइंट की बात है जो कि आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद कोई भी डेट पूछे आप आराम से निकाल सकते हैं। तो आइए चलते हैं पहले सवाल की ओर। आप इसका चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। ये आपका ईयर कोड है, नीचे फॉर्मूला है जिस पर कि हम दिन निकालते हैं, और ये आपका मंथ कोड है, ठीक है। अब आते हैं सवाल की ओर। इसमें बोला गया पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था। तो पहले फॉर्मूला में क्या था, डेट लिखते हैं, तो डेट यहाँ दिया गया है कितना, पंद्रह, पंद्रह लिख दिए। उसके बाद बोला गया है अगस्त है, तो अगस्त कौन सा महीना है, आठवां महीना है, अर्थात महीने का कोड लिखना है। तो महीने का आप कोड लिखिए। तो अगस्त का कौन सा कोड आता है, तीन आता है, तीन लिख दिए। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस है, तो उन्नीस सौ इसको लिखेंगे तोड़कर। फिर उसके बाद इस साल का आखिरी टू डिजिट लिखते हैं जो तोड़ते हैं, तो इसको इस फॉर्म में लिखें। उसके बाद सैंतालीस में जो है आप चार से भाग दीजिए, जो यहाँ पे भागफल आएगा वो लिखते हैं। आखिरी में पाँच जोड़ देते हैं, बस इतना ही काम करते हैं। उसके बाद टोटल में क्या करते हैं, सात से डिवाइड कर देते हैं, बस हो गया। अब यहाँ देखेंगे सबका ऑड डेज निकालेंगे, तो यहाँ पंद्रह में जब सात से आप भाग देंगे तो ऑड डेज कितना आएगा, वन। थ्री में तो भाग लगेगा नहीं, थ्री लिख दिए। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ का कोड क्या आता है, तो अभी मैंने आपको बताया था कि सोलह सौ का जीरो होता है, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, चौ, चौथे डिजिट पे है, तो पाँच सौ इकतीस होता है तो वन आ जाएगा। प्लस फोर्टी सेवन में जब सात से भाग देंगे तो ओल्ड एज कितना आएगा? सात छः बयालीस, पाँच आएगा। चार से जब सैंतालीस में आप भाग देंगे तो इसका भागफल कितना आएगा? ग्यारह आएगा, ठीक है, ग्यारह आएगा। और जब ग्यारह में आप सात से भाग देंगे तो कितना आएगा? यहाँ मान लेते हैं ग्यारह है और उसके बाद जो है यहाँ कितना है? पाँच है, पाँच में सात से भाग लगेगा ही नहीं, यहाँ लिख दिए। अब इन सबको जोड़ेंगे तो क्या बचेगा? सात जहाँ पूरा है उसको आप काट दीजिए, क्योंकि जोड़ने से फ़ायदा नहीं है, सात से तो हमको फिर भाग देना ही पड़ता है। यहाँ देखेंगे पाँच छः सात ख़त्म हो गया। उसके बाद तीन और पाँच आठ हुआ, आठ में जब सात से भाग देंगे एक बचेगा, एक को ग्यारह में जोड़ेंगे तो बारह आएगा, बारह में जब सात से भाग देंगे तो आपका कितना आएगा और डेज? पाँच आएगा। तो पाँच दिन आप काउंट करिए, वही डेट आपका पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस होगा। तो पाँच दिन आप कहाँ से काउंट करेंगे? सोमवार से गिनेंगे, सोमवार एक मानते हैं, उसके बाद मंगलवार दो, इसी तरह से काउंट करते जाते हैं। तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? शुक्रवार, अर्थात फ्राइडे। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जिस दिन भारत आज़ाद हुआ वो हमारा कौन सा दिन था? शुक्रवार था। उम्मीद है आप ये सवाल सीख गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इस सवाल में बोला गया है छब्बीस जनवरी 1950 को कौन सा दिन था? तो जस्ट इसी फॉर्मूले पर सारे बातों को इंक्लूड करेंगे। पहले लिखते हैं डेट, लिख दिए डेट, फिर लिखेंगे जनवरी, अर्थात जनवरी का कोड। तो जनवरी का कोड एक होता है, फॉर्मूला में आप देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद 1950 है तो 1900 आप लिख लीजिए, फिर यहाँ 50 लिख लीजिए, 50 में फिर चार से भाग भी देना है, जो भागफल आता है वो लिखते हैं, फिर आखिरी में पाँच अपने मन से ही जोड़ते हैं। टोटल में क्या करना होता है? सात से डिवाइड करना होता है, ये आपको मालूम है। चलिए अब जब 26 में सात से भाग देंगे तो आपका शेष कितना आएगा? पाँच आएगा। एक में तो भाग लगेगा नहीं, एक लिख दिए। 1900 साल है तो 1900 का कोड कितना होता है? एक होता है।
पचास में जब सात से आप भाग देंगे तो कितना बचेगा, एक आएगा इसका शेष। पचास बटे चार में जब आप भाग देंगे, पहले तो इसका भागफल लिखना होगा, तो बारह चौक अड़तालीस, बारह आपका भागफल आया, बारह लिख दिए। चाहे तो आप इस बारह में भी सात से भाग देके पाँच लिख सकते थे, छोटा हो जाएगा, आसान हो जाएगा। हमें बस बताना है, इस वजह से पूरा लिखना पड़ रहा है, पर आप इतना ज़्यादा मत लिखें, डायरेक्ट करते चले जाएं, आंसर आते चला जाएगा। पाँच हो गया। अब इन सब में क्या करना है, सात से भाग कर देना है, जहाँ सात पूरे उसको या तो काट दीजिए। यहाँ देखिए ये आपका सात पुड़ गया, कट गया है। अगर हम बारह से एक और एक्स्ट्रा निकाल लें तो ये भी हमारा कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, और बारह हमारा क्या बच जाएगा, ग्यारह। ग्यारह में जब सात से भाग देंगे तो आपका और डेज कितना आएगा, चार। तो चार दिन बाद गिनेंगे, तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार। तो इसका जो सही उत्तर होगा गुरुवार। तो याद रखिए भारत जब गणतंत्र हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, तो वो कौन सा दिन था, गुरुवार था। यही हमारा सही उत्तर है। और जब देश आज़ाद हुआ उस दिन कौन सा दिन था, शुक्रवार, और गणतंत्र गुरुवार। ये आपका एक जीके भी बन गया और कैलेंडर के अनुसार से आप डेट भी निकाल लिए। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इस सवाल में आप देखेंगे पंद्रह अगस्त दो हज़ार दो को पूछा गया कौन सा दिन था। तो इस सवाल को तो आप आराम से निकाल सकते हैं, हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस सवाल को हम छोड़ देते हैं। पंद्रह अगस्त दो हज़ार दो को आप खुद से डेट निकाल लीजिएगा। अगले सवाल की ओर चलते हैं। चूँकि ये एक लीप ईयर दिया गया है तो लीप ईयर में थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन वैसे प्रॉब्लम कुछ नहीं है, बस एक भ्रम है। तो देख लीजिए इस सवाल को क्या रखेंगे, बारह तो लिखना ही पड़ेगा। जनवरी का कोड तो एक होता है, एक लिखेंगे। दो हज़ार साल है, दो हज़ार लिख दिए। सोलह है, सोलह लिख दिए। सोलह में जब चार से भाग देंगे तो भागफल कितना होगा, डायरेक्ट लिख देते हैं, चार आएगा। आखिरी में पाँच जोड़ते ही हैं बस। टोटल में आपको सात से भाग देना है, तो ये दो हज़ार का कोड कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा कोड। जब बारह में सात से भाग देंगे तो पाँच आएगा, यहाँ से एक बचेगा। सोलह में सात से भाग देंगे तो कितना बचेगा, दो बचेगा। यहाँ से चार रह गया, यहाँ से पाँच रह गया। तो सात कहाँ कहाँ पूरा, ये दो और ये पाँच, सात पूरा दिया। अब देखिए चार एक पाँच, पाँच पाँच दस, दस मतलब क्या, तीन। तो कौन सा दिन होगा, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, वेडनेसडे। ठीक है, तो सीख गए होंगे, कुछ करना नहीं है।
कुछ था भी नहीं इस सवाल में, आप भी आराम से बना सकते थे। इस सवाल में देखिए, इसमें भी कुछ नहीं है। देखिए एकदम पूरा फास्ट बनेगा दो से तीन सेकंड में। अगर आप स्पीड लिख पाते हैं तो लिखिए, सत्रह लिखेंगे, सात से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो इसको आप तीन लिख लीजिए, यहाँ से आप तीन लिख लिए। नवंबर में आप चलेंगे तो कोड याद होगा तो फटाक से लिख देंगे। तो कोड याद रखिए, चौदह चालीस पच्चीस जीरो तीन इकसठ छियालीस, चार आएगा, चार लिख दिए। दो हज़ार का है तो दो हज़ार का तो शून्य चलता है, आखिरी में दो डिजिट है तो ये भी शून्य ही हो जाएगा, फिर शून्य हो जाएगा, फिर क्या बचेगा आपका, पाँच बचेगा। ये सब में सात से भाग देंगे तो ये चार तीन सात तो ऐसे कट गया, आपका पाँच मिला तो पाँच दिन बढ़ा दीजिए, पाँच दिन बढ़ जाएगा तो सोमवार से पाँच दिन काउंट करिएगा तो शुक्रवार आएगा, तो फ्राइडे हो जाएगा इसका उत्तर। सीख गए होंगे कितना फास्ट बना सकते हैं आप। बस एक दो पॉइंट याद रखना है, बहुत तेज़ से आपका ये दिन निकल जाएगा, एग्जाम में बहुत कम टाइम में हल हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, चलिए नेक्स्ट सवाल ख़त्म हो चुका है, इतना ही सवाल था। उम्मीद है आप इस तरह से हर एक तरह का सवाल कैलेंडर से संबंधित निकाल पाएंगे। मैंने कैलेंडर का वीडियो चार पार्ट में बनाया है, जिसमें कि हर तरह का सवाल बता दिया है। अब कोई भी सवाल में आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आप पूरा पार्ट ज़रूर देखें, तभी आपको पूरा बात समझ में आएगा। अब हम आएंगे अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आप मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इससे हमें उम्मीद मिलता है कि हम जो काम कर रहे हैं वो सही है। धन्यवाद।